हेलो excel लर्नर्स, स्वागत है आपका एक और ट्यूटोरियल में। अक्सर ही जब हम excel में काम करते हैं तो हमें वो सब फार्मूलाज और टास्क याद रहते हैं जो बहुत ही पॉपुलर या फिर कॉमन होते हैं या जिनको हम रूटीन में करते रहते हैं। कई बार छोटी-छोटी चीज़ें excel में ऐसी होती हैं जिनको करने के लिए हमारा बहुत ही टाइम कंज्यूम हो जाता है। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास एक सब्सक्राइबर हैं, उनकी रिक्वायरमेंट ये थी कि इस तरह का डेटा उन्होंने excel में लिखना है तो वो मैनुअली इस डाटा को टाइप कर रहे थे। जैसे मैंने तो अभी नंबर्स 200 तक लिए हैं, उनके पास नंबर्स बहुत ज़्यादा हैं और वो मैनुअली इस टास्क को परफॉर्म कर रहे हैं और जिससे उनका टाइम बहुत वेस्ट हो रहा है। तो ऐसी चीज़ें करने में excel में हमें छोटे-छोटे फार्मूलाज का ध्यान रखना होता है। तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। आप चाहे तो इसको डाटा एंट्री की कैटेगरी में कैटेगराइज कीजिए, क्योंकि ऐसे डेटा को जब हम excel में एंटर करते हैं तो हमें ट्रिक्स नहीं पता होती, ना ही फॉर्मूला याद रहता है। तो कैसे इस तरह का डेटा हम excel में करें, लेके आएंगे, तो ये वीडियो ट्यूटोरियल इसी के रिगार्डिंग है। वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहें। मैं शालिनी स्वागत करती हूँ आपका learnerz academy में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक नई शीट इंसर्ट करेंगे। अब देखिए हमें करना क्या है, 1 से लेके 200 तक नंबर्स को लेके आना है। आपकी रिक्वायरमेंट कुछ भी हो सकती है, 500 तक नंबर्स हो सकते हैं, 1000 तक हो सकते हैं। अब जैसे मैंने फर्स्ट रो में सिर्फ 10 तक नंबर लिए हैं, आप 20 तक भी ले सकते हैं। तो ये फार्मूला जो मैं आपको बताने जा रही हूँ ये सभी पे एप्लीकेबल होगा। तो यहाँ पे मैंने अभी मैनुअली जो है 3 नंबर्स जैसे मैंने टाइप कर लिए, उसके बाद मैंने इन तीनों को सिलेक्ट किया और यहाँ से जब प्लस साइन आ जाएगा इसको स्क्रॉल करके हम इस तरह से ले जाएंगे। तो फर्स्ट 10 जो नंबर्स हैं वो मेरे आ चुके हैं। अब यहाँ पे हमें लगाना है फॉर्मूला। फॉर्मूला मैं क्या लगाऊंगी, देखिए सबसे पहले कि ये जो 10 है इसमें 1 ऐड हो जाए, यहाँ पे 11 आ जाए, फिर 10 में 2 ऐड हो 12 आ जाए, 10 में 3 ऐड हो 13 आ जाए, एंड सो ऑन। तो मैंने यहाँ पे लिखा इक्वल्स टू, और सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि तो यहाँ पे मैंने लिखा इक्वल टू। अब मुझे इस सेल में क्या ऐड करना है, ए टू की वैल्यू। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो कंसेप्ट यूज़ होगा वो होता है सेल रेफरेंसिंग। रेफरेंसिंग का मतलब क्या होता है, किसी भी रो या कॉलम को फ्रीज करना। तो वो कैसे होता है, with the help of F four. तो मैंने एफ फोर प्रेस किया तो आप देख सकते हैं रो और कॉलम दोनों के आगे डॉलर साइन आ गया। दोबारा से मैंने प्रेस किया तो सिर्फ टू के आगे मतलब सेकंड रो के आगे आ गया, लेकिन मुझे यहाँ पे कॉलम के आगे लेके आना है। मींस मैंने कॉलम को यहाँ पे फ्रीज़ कर दिया है। जे कॉलम हमेशा सिलेक्टेड रहेगा। टू थ्री फोर ये जो रो नंबर है ये चेंज होते रहेंगे। अब इसमें हमें प्लस क्या करना है, ये वैल्यू। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया, इसमें भी मैं अपनी रेफरेंसिंग यूज़ करूँगी। मैंने एफ फोर प्रेस किया, दोबारा से एफ फोर प्रेस किया। अब मुझे यहाँ पे इसको फिक्स करना है, मतलब सेकंड रो को फिक्स करना है। कॉलम मेरे चेंज होते जाएंगे। आगे मैं बताऊंगी कि ये मैंने ऐसा क्यों किया है, तो अभी के लिए आप समझ लीजिए। तो मैंने टेन में वन ऐड किया, इलेवन आएगा। तो जो जे वाला है उसको मैंने फिक्स किया और इधर से ए टू में से मैंने टू को फिक्स कर लिया जो कि मेरी रो है। और मैंने इसको प्रेस किया, एंटर, इलेवन आ गया। इसको इस तरह से आगे ड्रैग कर देंगे तो देखिए इलेवन से लेके ट्वेंटी तक आ गया। एक बार आपकी ये पूरी रो कंप्लीट हो जाए तो आपने इसी को यहाँ से कर्सर को पकड़ के नीचे तक ले जाना है, जहाँ तक भी आप नंबर्स को डिस्प्ले करना चाहते हैं। तो देखिए तो टू फोर्टी तक नंबर्स जो हैं वो आ गए हैं। अब देख लिए हो क्या रहा है, बेसिकली समझते हैं इस फॉर्मूला को। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे जो कैलकुलेशन है वो क्या हो रही, हो रही है, जे थ्री, मतलब जे जो है वो आपका लॉक है। जे थ्री क्या है आपकी ट्वेंटी वैल्यू, इसमें क्या ऐड हुआ सी टू, तो सी टू में क्या वैल्यू है थ्री, तो ट्वेंटी प्लस थ्री ट्वेंटी थ्री। इसी तरह से कोई भी नंबर आप उठा के देख लीजिए, इसमें फिफ्टी में क्या ऐड होगा सेवन, फिफ्टी कहाँ पे पड़ा हुआ है आपका जे सिक्स में, और सेवन कहाँ पे पड़ा हुआ है आपका जी टू में। और रेस्ट इसकी आप फॉर्मेटिंग जो है वो इजीली कर सकते हैं। अब जैसे ये फर्स्ट वाली रो है, इसको आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसको मर्ज एंड सेंटर करेंगे और यहाँ पे मैं लिखूँगी नंबर ऑफ वोटर्स, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसका फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और अगर आप इसको कलर करना चाहते हैं कलर भी दे सकते हैं। आगे मैंने इन नंबर्स को सिलेक्ट किया, होम टैब में जाकर हम इन किसी भी कलर से आप इसको फिल कर सकते हैं।
तो हमारा डेटा जो है वो रेडी हो गया है। तो ऐसी ट्रिक्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको बेनिफिशियल लगी, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपकी भी कोई ऐसी क्वेरी है तो आप हमें Instagram पे फॉलो करें और वहाँ पे हमारे साथ मैसेज में कांटेक्ट करें। Thanks for watching.